टाटा आईपीएल अब अपने समाप्ति की ओर चल पड़ा है, जहां अब टाइटल की लड़ाई के लिए राजस्थान रॉयल्स और home team Gujarat Titans final मुकाबले में अपना पूरा दमखम दिखाएंगी। दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम यानी अहमदाबाद का नरेंद्र मोदी स्टेडियम आईपीएल 2022 का फाइनल होस्ट करने के लिए पूरी तरीके से तैयार है। लेकिन इस हाई वोल्टेज मुकाबले में एक बड़ा बदलाव किया गया है, जिसमें मैच की टाइमिंग्स और सालों बाद आयोजित हो रही क्लोजिंग सेरेमनी को लेकर एक बड़ी जानकारी मिली है। तो आखिर आईपीएल फाइनल में क्या हुआ बड़ा बदलाव, इस रिपोर्ट में हम आपको देंगे पूरी जानकारी। तो तिहत्तर मैचेस खत्म होने के बाद अब मामला उस एक फाइनल क्लैश पर आ गया है, जिसके बाद इस सीजन की चैंपियन टीम सबके सामने होगी। लेकिन अहमदाबाद में होने वाले उस आखिरी मुकाबले से पहले क्रिकेट फैंस को कई सालों बाद आईपीएल की क्लोजिंग सेरेमनी का लुत्फ उठाने का भरपूर मौका मिलेगा। जी हां दोस्तों, पिछले दो साल कोरोना काल के चलते लीग में किसी भी तरह के सेलिब्रेशन पर बैन लगा हुआ था, लेकिन अब इस साल स्थिति बेहतर होने के कारण फाइनल के दिन मुकाबले से पहले स्टेडियम में समापन समारोह का रंगारंग आयोजन किया जाएगा, जहां इस मौके पर लोगों को world famous singer A R Rahman और एक्टर रणवीर सिंह की तड़कती भड़कती लाइव परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। आपको बता दें कि ये लाइव सेरेमनी अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में शाम छह बजकर पच्चीस मिनट से शुरू होगा और फिर क्योंकि ये सेरेमनी फाइनल से ठीक पहले होगा, इसी वजह से गुजरात और राजस्थान के बीच का फाइनल मैच अब नॉर्मल समय शाम साढ़े सात बजे के बजाय आधे घंटे की देरी यानी रात आठ बजे से खेला जाएगा और फाइनल मुकाबले में टॉस शाम साढ़े सात बजे को होगा। आपको बता दें कि बीसीसीआई कई वर्षों तक आईपीएल के मैचों का आयोजन रात आठ बजे से ही किया करती थी, लेकिन बीच में कोविड संकट और दूसरे देश में इस लीग के आयोजन की वजह से इसके समय में बदलाव किया गया था। पर अब अपने पुराने समय पर ही आईपीएल 2022 का फाइनल मुकाबला खेला जाएगा, जहां हार्दिक पांड्या की गुजरात और संजू सैमसन की राजस्थान रॉयल्स के बीच टाइटल के लिए एक आखिरी लड़ाई होगी। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, राजस्थान और गुजरात में से कौन आईपीएल 2022 का चैंपियन बनेगा? अपने जवाब हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें।